दॉक्टर स्वामी नाथन की रिपोर्ट को लागू करना और पूर्ण कर जमाफी की मांग को लेकर जहां पिछले एक महिने से पूरे देश के किसान केंदर सरकार के खिलाफ सरकों पर थे वहीं 23 फरवरी से पंजाब के किसान भी केंदर सरकार के साथ बात करने के लिए दिल्ली आ रहे थे जिनको 23 फर्वरी को पंजाब सरकार की और से भारी पुलिस बर लगा कर संग्रूर के गाउं चीमा मंडी में ही रोक लिया था एक महीना लगातार पूरे पंजाब के किसानों ने चीमा मंडी की अनाज मंडी में एक खुली जेल के रूप में बिताने के बाद आखिरकार दिली का रुख कर लिया अब ये किसान दिली के रामली लामेदान में केंदर सरकार के खिलाफ परदर्शन कर रहे हैं किसानों को कहना है कि उनका यह परदर्शन उतनी दिर तक जारी रहेगा जब तक केंदर सरकार उनकी मांगों को मान नहीं लेती किसानों के पास अपने खाने पीने का समान अपने ट्रैक्टर ट्रॉलियों में जमा करके रखा गया है जिसके चलते अब दिल्ली के राम लिला मैदान में भी किसान अपना खाना खुद बना कर सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल कर बैट गए हैं जिनको अब पूरे देश के किसानों का समर्थन मिल रहा है किसानों का साफ कहना है कि जब तक उनकी मांगों को मान नहीं लिया जाएगा तब तक वह दिल्ली के राम लिला मैदान में डटे रहेंगे और मीडिया के जरी दूसरे किसानों को भी अपील कर रहे हैं कि अगर आप लोगों ने अपने आने वाली पीडी को बचाना है तो हमारा साथ दीजिए दिल्ली से हरश कौशल आजाद टीवी नियूज अगर देख्टर स्वामे नार्णी रेपोड लेंड ले अर्टे समुत्या काठ्या किसाना नों को अर्धितों मोट कराऊ ले असी दिल्ली जे वितर टटे होयां और जिन्नाचे रे साथी दूने मंगा लागूनी हुनिया उन्ना चरसी लगा तारे समूटे नूं मैरे इसम सिंग जातरी पार्थी कसान जोने एकता शुदूप्र जोके पिछली भाई फरवरी तो पसी केंदर सरकार दे बरुद डाक्टर स्वामे नार्णी रबोड़नू लागून कर मोना ते समुच्चा करदया खातम करम ले शिंग अर्षा पेटे होया पर माके प्याव सरकार ने रोकां लागियां सी थां थां एक मी निने बाब जित रोक के रख्या सी और फेर भी शिंग अर्षा के बाता होया दिली र्यावरी लामदान दे वेच पुचली शामल होया जो साधीया मंगान बैक्टर स्वामे नार्णी लागू करोना समुच्चा करदा खातम कर होना जिनना चरफ ये मंगान लागूनी होनियां असी और ना चरफ किसी भी कीमते पिछरी हटाएं